स्वागत है आपका अपने चैनल Dagar Education में। आज हम क्लास ट्वेल्थ बुक अंतरा का काव्यखंड करेंगे। कविता का नाम है सत्य और इस कविता के कवि visnu खरे जी हैं। हमने पहले वाले एपिसोड में आधी कविता कर ली थी और आधी बची हुई कविता हम इस एपिसोड में करेंगे। तो देखते हैं कवि क्या कहते हैं। जैसे शमी वृक्ष के तने से टिककर न पहचानने में पहचानते हुए विदुर ने धर्मराज को निर्निमेष देखा था अंतिम बार, और उनमें से उनका आलोक धीरे धीरे आगे बढ़कर मिल गया था युधिष्ठिर में। सिर झुकाए निराश लौटते हैं हम कि सत्य अंत तक हमसे कुछ नहीं बोला। हाँ, हमने उसके आकार से निकलता वह प्रकाश पुंज देखा था। हम तक आता हुआ वह हम में विलीन हुआ या हमसे होता हुआ आगे बढ़ गया। देखो, इन पंक्तियों में बताया गया है कि जब विदुर शीशम के पेड़ के नीचे खड़े थे तो वो बिना पलक झपकाए युधिष्ठिर को देख रहे थे, यानी उन्होंने अंतिम क्षण तक बिना पलक झपकाए युधिष्ठिर को देखा और विदुर बिल्कुल चुप रहे। उन्होंने उनके सामने कुछ नहीं बोला और यहाँ तक कि विदुर युधिष्ठिर के सामने उनको न पहचानने का नाटक कर रहे थे, लेकिन फिर भी उनके देखने के तरीके से यह पता चल जाता है कि वो युधिष्ठिर को जानते हैं। उनका प्रकाश जब धीरे धीरे युधिष्ठिर की आंखों में मिलता है तो ऐसा लगता है कि मानो वह सत्य उनके अंदर समा गया या उनसे टकराकर आगे निकल गया। कहने का मतलब है कि जब उन दोनों का सामना होता है, युधिष्ठिर और विदुर का सामना होता है, तो ऐसा लगता है कि विदुर ने कुछ नहीं बताया, लेकिन फिर भी कुछ ना बताते हुए भी युधिष्ठिर उनको समझ जाते हैं और उनकी आंखों से एक ऐसा प्रकाश निकलता है जिससे युधिष्ठिर को सच्चाई के बारे में पता चल जाता है। यहाँ पर हम शब्द का प्रयोग बार-बार किया है, इसका मतलब आम आदमी से है, यानी आम आदमी को यह चिंता है कि आज के समय में माहौल इतना ख़राब है, इतना बेकार है कि हमें सत्य को पहचानने में बहुत बड़ी मुश्किल होती है, सत्य को पकड़ने में हमें बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। तो इन पंक्तियों में भी यही बताया है कि युधिष्ठिर सोचते हैं कि पता नहीं मेरे को वह सत्य सच में भी पता चला या मैं वैसे ही सोच रहा हूँ। अगली पंक्तियों में कवि कहते हैं कि हम कह नहीं सकते, न तो हम में कोई संपूर्ण हुआ और न ही कोई ज्वर, किंतु शेष सारे जीवन हम सोचते रह जाते हैं, कैसे जाने कि सत्य का वह प्रतिबिंब हम में समाया या नहीं। हमारी आत्मा में जो कभी-कभी दमन उठता है, क्या वह वही छुअन है? जैसे विदुर कहना चाहते तो वही बता सकते थे। सोचा होगा माथे के साथ अपना मुकुट नीचे किए युधिष्ठिर ने खांडवप्रस्थ से इंद्रप्रस्थ लौटते हुए। इन पंक्तियों में बताया गया है कि विदुर के कार्य करने से न तो कोई कंपन हुई, संपूर्ण का मतलब होता है किसी भी तरह की कंपन और ज्वर का मतलब होता है किसी भी तरीके का बुखार। यानी तब विदुर ने ये किया तो न तो हमारे अंदर किसी भी तरीके की कंपन हुई और न ही किसी तरीके का बुखार आया। हम कुछ निश्चित रूप से कह नहीं सकते कि वो सत्य युधिष्ठिर के अंदर समा गया या उनके सहारे से निकलकर वह आगे निकल गया। तो यहाँ पर युधिष्ठिर को खुद ही पता नहीं चलता कि वह सत्य उन्हें पता चला या उनसे वह सत्य होकर आगे निकल गया। युधिष्ठिर जब खांडवप्रस्थ से इंद्रप्रस्थ जा रहे थे तो उनका मुंह बिल्कुल लटका हुआ था, वो बिल्कुल निराश थे और वो सोच रहे थे कि विदुर चाहते तो मेरे को सच्चाई बता सकते थे, लेकिन उन्होंने मेरे को सच्चाई नहीं बताई, वह चुपचाप मेरे सामने खड़े रहे। तो यहाँ पर कवि बताना चाहते हैं कि आज के समय में सत्य को प्राप्त करना इतना आसान नहीं है, परिस्थितियाँ इतनी गंभीर हैं कि आज के माहौल में आम आदमी को सत्य प्राप्त करने में बहुत सारी कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। अब बात करते हैं कविता की विशेष की। देखो बच्चे, इन पंक्तियों में कवि ने महाभारत के दो पात्रों का उदाहरण लेते हुए सत्य के महत्वता को बताया है कि हमारे जीवन में सत्य कितना जरूरी है। वह काल सत्य का नहीं था, यानी जब महाभारत के समय अगर विदुर सच्चाई बोल देते तो शायद वैसा काम नहीं होता, लेकिन उन्होंने सच्चाई को नहीं बताया और वह चुपचाप युधिष्ठिर के सामने खड़े रहे। युधिष्ठिर उनके पीछे अंतिम क्षण तक भागे, जब तक उन्हें सच्चाई का पता नहीं चला वो उनके पीछे भागते गए, लेकिन अंत में भी सत्य उनके सामने खड़ा था, लेकिन सत्य कुछ नहीं बोला, सिर्फ उन्हें चुपचाप देखता रहा। कहने का मतलब है कि सच्चाई हमारे सामने होती है, लेकिन फिर भी हमें ऐसा लगता है कि पता नहीं वह वास्तविकता है या नहीं, वो हमारे अंदर समाई है या नहीं। इस कविता में खड़ी बोली का प्रयोग किया गया है, भाषा तत्सम प्रधान है। तो यहाँ पर हमारी कविता खत्म होती है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.